दुनिया में एक मोदी और सब पे भारी, मतलब कि सारे उसको बुला रहे हैं, सारे उसको कह रहे हैं कि ये करो वो करो, क्यों?
जो हमें आतंकी हमलों के जख्म देते थे उनकी क्या हालत है ये देशवासी भी देख रहे हैं और दुनिया भी देख रही है।
पाकिस्तान की शाहराह कश्मीर नहीं है, बलोचिस्तान है, उसका हाल देखें जाके।
मानते हैं ना, जो हिंदू बैठा हुआ है, मोदी बैठा है, वो मानता है कुरान पाक को।
इस वक्त पाकिस्तान दुनिया में वाहिद मुल्क है जो जिसकी नौबत यहाँ तक आ गई है कि उसकी जो लीडरशिप है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के जूते चाटने तक उतर आए हैं।
पाकिस्तान की हालत तो देखो, पूरी दुनिया पाकिस्तान की हालत देख रही है कि क्या है।
ये India के एजेंट है, अमेरिका के एजेंट आए हैं। जो हमारा इमरान खान था वो उसने हमारा मुल्क का वकार बहुत ऊपर कर दिया था।
क्या ऐसे ऐसे नारे का क्या करना जब खाने को रोटी नहीं है, बाहर निकल रहे हैं, एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन में।
पाकिस्तान की ग्रोथ एक परसेंट है, India की नाइन परसेंट है। चलो नाइन को छोड़ो, सात आठ कर लो, सात कर लो, छह कर लो, हमारे में कौन सा ऐसा जख्म है, हमारे में कौन सी ऐसी खराबी है?
उनकी तो प्रोग्रेस तो देखें जनाब, कहाँ पर वो किस जगह पर पहुंच गए। पूरी दुनिया उनको कह रही है कि आप ग्लोबल पीस मेकर का किरदार अदा करें और जंगें ख़त्म करवाएं, और सारी दुनिया से उनकी तिजारत है और कैसे बड़े बड़े एग्रीमेंट्स हो रहे हैं कि जो उनके दुश्मन है वो भी जो है वो चुप उंगलियां जो है वो मुंह पे रख के और यूं करके बैठे हैं
कि हमें मोदी से सीखना चाहिए। बात यह है, देखिए मोदी क्यों पॉपुलर हुआ, कुछ चीज़ तो है उनके पीछे।
आज भारत का वजीर आजम नरेंद्र मोदी ये ना कह रहा होता कि देखो हाल क्या हुआ इनका, अंदाजा करो, ये नतीजा निकलता है आतंकवाद का या दहशतगर्दी का या दहशतगर्द पाल।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, एक बार फिर से पाकिस्तान के अंदर भारत को लेकर चर्चा की जा रही है, भारत की तरक्की को लेकर बात की जा रही है कि दुनिया भर के अंदर भारत तो अपना एक मुकाम बना रहा है, लेकिन पाकिस्तानी पूरी दुनिया के अंदर मारे मारे फिर रहे हैं। एक एक बिलियन डॉलर के लिए जो है ना अमेरिका के और सऊदी अरब के पांव पकड़ने पड़ रहे हैं। तो ऐसी हालत क्यों हुई है, इसको लेकर वीडियो काफ़ी मज़ेदार होगी, पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते
हैं। आज रशिया और यूक्रेन ने पीएम मोदी को बुलाया और हमारा पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान के पीएम को उनको बुलाया और बुला के कहा कि भाई हमारी जो लड़ाई है ना इस पर थोड़े से कम्प्लीमेंट्स दें और इसको ख़त्म करने की कोशिश करें। दुनिया में एक मोदी और सब पे भारी, मतलब कि सारे उसको बुला रहे हैं, सारे उसको कह रहे हैं कि ये करो वो करो, क्यों? रशिया यूक्रेन की आपस में वॉर अमेरिका को छोड़ के वो मोदी को बुला रहे हैं, क्यों भाई? ऐसी क्या क्वालिटीज़, ऐसी क्या बात है जो कि उन्होंने को मोदी चाहिए था और अपनी वॉर को ख़त्म करने के लिए?
ये तो हमें अपना और उनका कंपैरिजन करना चाहिए ना India का, कि हमें और उनमें डिफरेंस क्या है कि उनको इतनी तरजीह दी जा रही है दुनिया में कि रशिया जैसा मुल्क अमेरिका और दूसरे अपने कंपेटिटर, जो अमेरिका रशिया का कंपेटिटर है, तो रशिया भी India को अप्रोच कर रहा है और अमेरिका भी, उसने दोनों के साथ बना के रखी है। हम किसी एक के साथ चल नहीं सकते अच्छे से, तो हमारा उनके साथ मसला ये है कि हम आ, कंप्रोमाइज़ नहीं करते किसी चीज़ पे अपनी। तो वो India हर चीज़ में ना आगे है हमसे। हम किसी भी चीज़ में अपना कंपैरिजन करें India के साथ तो वो हमसे आगे है, उसकी सनअत हमसे अच्छी है, उसकी प्रोडक्ट्स हमसे अच्छी हैं, सारी दुनिया में उसकी खेप है। तो हम उस लेवल पे अभी तक पहुँचे नहीं है कि कोई हमारी तरफ ध्यान दे।
क्या आपको लगता है कि जिस तरह से आपने कहा India हमसे बेहतर है, क्या वहाँ का प्राइम मिनिस्टर भी इतनी क्वालिटीज़ रखता है कि दुनिया उसे सराहे, दुनिया उसे अपने मामलात में एंटर करे या फिर उससे अपनी राय, अपनी चीज़ों की राय लेना पसंद करे?
क्वालिटीज़ उसमें है या नहीं इस बात का तो हमें इतना मालूम नहीं है क्योंकि वो हमारा पीएम नहीं है, लेकिन जिस तरह का दुनिया में उसको दिखाया जाता है ना तो वो फिर अच्छा ही मालूम होता है।
सही बात है। और दुनिया बेवकूफ़ थोड़ी है कि एक बंदे को उछाली जा रही है, उसको फेम भी दी जा रही है। भाई दुनिया भर के इतने इतने पीएम हैं, अमेरिका को छोड़ के, रशिया को रशिया के छोड़ के, इवन के कनाडा के पीएम का इतना फेम था, उनको छोड़ के अब मोदी को मोदी को ऐसा थोड़ी होता है।
वो कहते हैं ना झूठ इतना बोलना चाहिए कि सच लगने लगे, तो दुनिया झूठ बोलती है कि मोदी अच्छा है, मोदी अच्छा है, दुनिया सच समझती है।
भाई मोदी बहुत अच्छा है अपने मुल्क के लिए। आप देखो, आपको क्या लेना देना मोदी से या मोदी को क्या लेना देना आपसे? उसको तो चाहिए अपने मुल्क का फेम और अपने मुल्क की तरजीहात को उसने देखना है। उसने सुई से जहाज़ तक अपना बनाना शुरू कर दिया, मेड इन India पे काम किया, फिर उसके बाद उसने एक एक चीज़, एक एक फील्ड को बेहतर किया। उन्होंने उसने लड़कियों को वो वो सहूलत दी जो कि यूरोप में मिलती थी। तो भाई क्यों अपने मोदी मोदी को क्यों बुरा कहेगा उसका मुल्क?
मोदी को उसका मुल्क इसलिए बेहतर कहता है कि वो अपने मुल्क के हक़ में बेहतर है, दूसरों के हक़ के लिए वो सोचते ही नहीं है, वो बस अपने के लिए सोचता है। हम अपने से ज़्यादा दूसरों का सोचते हैं कि हम ये काम करेंगे तो दूसरे क्या कहेंगे, तो वो अपने लिए सोचता है, इसलिए अपने कौम, अपनी उसकी जो कौम है वो उसको बेहतर समझती है और इसीलिए वो उसको दो बार प्राइम मिनिस्टर बना चुकी है और शायद तीसरी बार भी बनाएगी।
तीसरी बार भी, तीसरी बार चांसेस है, तभी रशिया और यूक्रेन वॉर में उन्होंने उसको ऐड किया है।
कश्मीर को आप क्या दे सकते हैं? कश्मीर हमसे अच्छे अच्छे हालात में ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
देखें बलोचिस्तान हो गया, कश्मीर हो गया, सब मुसलमान भाई हम हैं। ये जितने मुसलमान ममालिक हैं, मेरी बात सुने, पूरे ममालिक है।
यार मुस्लिम तो इस तरह पूरी दुनिया है, सतावन ममालिक हैं, सतावन ममालिक है,
मिडल ईस्ट भी भाई
आज फ़लस्तीन के ऊपर कोई बोलता है, आज फ़लस्तीन के ऊपर कोई बोलता है, नहीं ठेका उठाना पड़ेगा ना, मुसलमान के लिए बोलना पड़ेगा, मुसलमान भाइयों के लिए बोलना पड़ेगा।
हमने सारा ठेका नहीं उठाया। बोलना चाहिए, बोलना चाहिए, बोलना चाहिए, बोलना चाहिए, बोलना चाहिए।
आज फ़लस्तीन के लिए कोई बोलता है, इतनी गैरत जवाब नहीं देती, तो फिर बोलो ना, फिर बोलो भाई, फिर फ़लस्तीन के बारे बोलो, आप कश्मीर
हम हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं गजा को सपोर्ट करना चाहिए, फ़लस्तीन को सपोर्ट करना चाहिए।
नहीं भाई, आप आप चले जाओ, आप
के बारे में बोलें।
कश्मीर कश्मीर और
जाके जंग कर रहा हो, आप क्या कर सकते हो?
इंशाल्लाह मुझे मौका दें, मैं जाऊंगा, अगर मुझे बनाए मैं जाऊंगा भाई।
आप आप क्या कर सकते हम सब जाना चाहते हैं, जंग वो वाली नहीं रही भाई।
तो भाई जंग
अब जंग भाई टेक्नोलॉजिकल वार है, आपको वो बेच खा रहे हैं। आप देखो मोबाइल पकड़ा हुआ या आपने किसका पकड़ा
हालात,
मसला ये है आप अपनी गैस पाइपलाइन बना नहीं सकते, आप कहते हैं हमने जंग करनी है इसराइल से,
हुआ, हर एक चीज आप यूज।
यही तो बात मैं कह रहा हूँ आपको कि नॉलेज,
नहीं ईरान से। कल कल अभी
हम जज्बाती हो जाते हैं लेकिन काम की कोई चीज नहीं हमारे
मेरी बात सुने, नॉलेज कहाँ से आएगा, नॉलेज कहाँ से आएगा?
अभी अभी
पास।
आपको वो बात कर रहा हूँ,
कल अभी कल डोनाल्ड लू ने क्या बयान दिया कि पाकिस्तान और ईरान की गैस पाइपलाइन हम नहीं बनने देंगे।
हाँ जी,
अब इसके बहुत बुरे असरात मुरतब होंगे।
तो यही तो डूब के मरना चाहिए ना हमारे हुक्मरानों को, यही तो डूब के मरना चाहिए हमारे हुक्मरानों को।
मसला ये आप गैस पाइपलाइन बना नहीं सकते, वो ईरान ईरान वाले मुसलमान नहीं है, ईरान वाले मुसलमान नहीं है।
आप जंग करने के बजाय, एक मिनट भाई,
मैं वही तो कह रहा हूँ कि मुसलमान ममालिक जितने हैं, मैंने आपसे क्या बात की है, मैंने आपसे क्या बात की है, जितने मुसलमान ममालिक हैं हमें सबके लिए आवाज़ उठानी चाहिए।
अफ़गानिस्तान वाले मुसलमान नहीं है कल आपने उधर अटैक किया है।
जहाँ तशद्दुद हो रहा है, जहाँ जुल्म हो रहा है, उसके लिए हमें खड़ा होना पड़ेगा।
और भाईजान ये चीज़ें मेरी बात सुने, इन चीज़ों से निकलकर अभी जो आइडियोलॉजी से निकलकर लोग अपने मुल्क की मफाद की तरफ आ रहे हैं। मिडल ईस्ट का मामला जो आपने बात की, फ़लस्तीन का मामला सारा मिडल ईस्ट का, वो क्यों नहीं बात करते? हम क्या उनसे ज़्यादा अच्छे मुसलमान हैं?
हम सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि अपने मुल्क के लिए हमेशा खैर ख्वाह होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात ये है कि अगर जो फ़लस्तीन में हो रहा है, जो कश्मीर में हो रहा है, उसके लिए हमें आवाज़ जदोजहद से उठानी चाहिए। हम लोगों का फ़र्ज़ है दुनिया को बताना चाहिए।
नहीं, अब बात सुने, क्या क्या कह रहे हैं?
कश्मीर में क्या हो रहा है पता आपको?
बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है।
किसने बताया?
किसने आपको
किसने नहीं बताया ये आप?
वो आज से अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं भाईजान।
नहीं नहीं नहीं, ये बात गलत है। जो एक एक बाउंड्री लाइन है, एक मिनट मेरी बात सुनिए, एक बाउंड्री लाइन है ना, बाउंड्री लाइन,
अभी जो उन्होंने अभी जो उन्होंने आर्टिकल ख़त्म किया जो हकूक दिए।
अच्छा।
उस पर एक कब्जा है, उस कब्जे पे बड़े मामलात हैं।
पाकिस्तान में पेट्रोल की प्राइस क्या है?
आप कश्मीर की बात करें, आज फ़लस्तीन देख लें आप, फ़लस्तीन किधर है?
यार कश्मीर की बात करें ना आप।
कश्मीर फ़लस्तीन हमारा मुसलमान भाई नहीं है।
कश्मीर की बात कर लो ना
फ़लस्तीन को छोड़ देना यार।
बात है सब ममालिक के लिए मुसलमानों के लिए
भाई, मेन मसला जो कश्मीर का हमारा, उसके
यार हम कह रहे हैं यार
आवाज़ उठानी पड़ेगी,
बात करो।
हम कह रहे हैं फ़लस्तीन को
हम कंफ्यूज्ड
सब ममालिक के लिए
हम सपोर्ट करते
हैं, हम
आवाज़ उठानी होगी।
हैं फ़लस्तीन को सपोर्ट करते हैं।
कंफ्यूज्ड हैं, हम कंफ्यूज्ड हैं।
मैं कह रहा हूँ कि जहाँ जुल्म तशद्दुद हो रहा है ना मुसलमानों पे, उनके लिए आवाज़ उठाना हमारा फ़र्ज़।
उन्होंने कहा कि हशर देख लो पाकिस्तान का। भारत का वजीर आजम नरेंद्र मोदी ये कह रहा है कि पाकिस्तान का हशर देख लो, कंडीशन देखो, हाल देखो क्या है कि पूरी दुनिया देख रही है और हंस रही है। और एग्जैक्टली ऐसा ही है, ये सच है, ये बड़ा ही कड़वा सच है लेकिन सच है, सोलह आने दुरुस्त बात है। तो इससे पता ही चलता है कि जो दहशतगर्दी के जो भी मतलब हुआ, अगर उसकी जगह पर तरक्की का सोचा जाता, अगर वो जो देखे ना, हम खुद ही तो देखे वहां पे क्या कि कभी जो कौमी धारे में ले आते हैं, कभी दहशतगर्द दोस्त बन जाते हैं, कभी गुलामी की जंजीरें तोड़ देते हैं वही, फिर उसके बाद वही तालिबान और टीटीपी जो है वो दुश्मन बन जाती है, फिर उनके साथ सुलह मशवरे होने लग पड़ते हैं, चाय पी जा रही होती है, फिर उनको जाके जो जिरगे जो है मनाने चले जाते हैं, फिर जनाब ऐसा एहसानुल्लाह एहसान और कौन कौन जो है उनको कौमी धारे में ले लिया जाता है, फिर ये पता चलता है कि इन्होंने तो इतने बच्चों को मार दिया, इन्होंने तो ये कर दिया, फिर उनको बंद कर दिया जाता है, फिर उनको छोड़ दिया जाता है, फिर उनको बंद कर दिया जाता है, फिर उनको छोड़ दिया जाता है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो इस सिचुएशन में हुआ क्या है, और फिर ये कि जो कश्मीर की रट रट लगाए रखी, कभी इकोनॉमी पे कभी वही नहीं दिया, इकोनॉमी पे अगर जोर दिया जाता, अगर अपनी सारी तवानाइयाँ, तमाम एनर्जीज, तमाम कुव्वतें इस बात पर खर्च की जाती कि हमने भी आगे बढ़ना है इस खित्ते में, इस रीजन में, चलें दुनिया में नहीं, कम से कम इस रीजन में हमने अगर आगे नहीं बढ़ना तो उन अपने हमसाया कंट्रीज के साथ शाना बिशाना मतलब साथ साथ चलना है, उनसे पीछे नहीं रहना भाई, पीछे रह जाएंगे। तो अगर आप अपनी जो एनर्जीज हैं उसके ऊपर सर्व करते तो फिर जो है आज ये उन, किसी को कहने की जरूरत ही ना पड़ती।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और यहाँ पर आपने पाकिस्तानी पब्लिक का रिएक्शन देखा है कि भारत तो दुनिया भर के अंदर तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। पूरी दुनिया के अंदर कहीं पर भी जंग होती है या कहीं पर भी मामलात ख़राब होते हैं तो भारत सरकार को अप्रोच किया जाता है, उनको कहा जाता है कि आप आइए, बातचीत करवाइए और जंग को जो है ना रुकवाइए। तो ये जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो रुतबा होता है, रेपुटेशन होती है, वो एक दिन में नहीं बनती है। इसके ऊपर जो है ना लगातार काम किया जाता है। जब आपकी इकोनॉमी मजबूत होती है, जब आपका देश मजबूत होता है, सरकार मजबूत होती है, तब दुनिया जो है ना आपसे जो है ना फिर बात करना शुरू करती है। साथ में ये पाकिस्तान का कंपैरिजन करते रहते हैं। वैसे तो भारत के साथ में पाकिस्तानी अपना जो मन बहलाने के लिए कंपैरिजन ज़रूर कर देते हैं, लेकिन कंपैरिजन इनका बनता नहीं है, क्योंकि इनकी जो सोच है ना वो आपने अक्सर वीडियो में देखी होगी। इस वीडियो में भी आपने पाकिस्तानियों की सोच देखी है कि कितनी निम्न सोच ये रखते हैं। कभी ये तरक्की की बातें नहीं करते, कभी ये जो जिन जिनके साथ इनके मामलात ख़राब है, जैसा भारत और पाकिस्तान के हैं, तो इसको लेकर कभी भी पॉजिटिव बात नहीं करेंगे कि हाँ हमको बैठकर बात करनी चाहिए। इनका तो बस वो वही रोना धोना चलता रहता है, जैसा कि वो इस वीडियो में करते हुए आपको दिखाई दिए हैं। बाकी आपने वीडियो देखी, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।